हल्दी का दूध, हल्दी के दूध की रेसिपी हम आपके लिए लाए हैं। हमने हल्दी का दूध बनाया है जो सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। हमें सर्दी जुकाम से दूर रखता है और हल्दी के दूध में रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है। ये हमने 500 ग्राम दूध लिया है और इसको हमने कढ़ाई में गर्म करने के लिए डाल दिया है और इसको तेज़ फ्लेम में हम पकाएंगे। दूध को हम चलाते रहेंगे और बॉईल आने लगा है। ये देखिए दूध खोलने लगा है और दूध खोलते ही हम इसमें हल्दी का पाउडर डाल रहे हैं। एक चम्मच पिसी हुई हल्दी हमने डाल दी है। आप चाहें तो कच्ची हल्दी से भी दूध बना सकते हैं, हल्दी का दूध, लेकिन हमने पाउडर डाला है और इस तरह से हम चला रहे हैं और चलाते रहेंगे कि दूध उफनेगा, खोलेगा और 15-20 मिनट तक हम इसी तरह से हम दूध को बॉईल करते रहेंगे, है ना। और इस तरह से हम दूध को बॉईल कर रहे हैं और देखिए दूध गाढ़ा हो गया है। और गाढ़ा होने के मतलब ये है कि थोड़ा दूध जो हमने 500 ग्राम लिया था उसमें थोड़ा कम हो गया है, 100 ग्राम करीब, क्योंकि गाढ़ा हो गया है दूध और ये खोल रहा है। अब इसमें हम शक्कर डाल रहे हैं। दो चम्मच हमने शक्कर डाल दी है और शक्कर डालने के बाद हम 2-3 मिनट तक और चलाएंगे। आप ज़रूर बनाइए, सर्दियों में ज़रूर पीना चाहिए हल्दी का दूध, क्योंकि हल्दी के दूध में जो ताकत है, शक्ति है, वो बहुत ही बलशाली बनाता है। ये हमने Cinnamon डाल दिया है एक चुटकी और इसको भी हम चलाएंगे, मिला लेंगे अच्छी तरह से। और ये दूध देखिए बॉईल होता जाएगा और ये दूध बहुत ही स्वादिष्ट और फायदेमंद हल्दी का दूध सर्दियों में डेली पीना चाहिए। प्रतिदिन शाम को रात के समय एक गिलास दूध पी के सोना चाहिए। और ये देखिए दूध को हमने मिला लिया, चला लिया Cinnamon को उसमें। अब हम डाल रहे हैं Jayefal को थोड़ा सा, एक pinch मतलब एक चुटकी किसके डाल दिया है। Jayefal और Cinnamon दोनों ही दूध को और ज़्यादा अच्छा स्वादिष्ट बनाते हैं। सुगंध बहुत अच्छी आती है इससे और स्वाद तो बढ़ ही जाता है। इस तरह से दूध हमारा हल्दी का दूध बन रहा है। और ये हमने हरी इलायची डाल दी है थोड़ी सी, दो के, केवल डाली है और इस तरह से दूध बन के तैयार हो रहा है। आप हमारे चैनल Veggie India पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और आपसे हम कह रहे हैं, निवेदन कर रहे हैं कि आप हल्दी का दूध सर्दियों में रोज़ बना के पीजिए, बहुत फ़ायदा करता है। ये देखिए दूध इस तरह से बन रहा है और बनाइए ज़रूर और लाइक शेयर भी करिए। आप कमेंट्स करिए कि हमारे दूध की रेसिपी जो हल्दी का दूध हमने बनाया है वो आपको कैसी लगी और आप इसे ज़रूर बना के बताइए। और आप देखिए कि बनाने में कितना टाइम लगता है, 15-20 मिनट कम से कम। इस तरह से दूध बन के तैयार होता है और हम गैस बंद कर रहे हैं और इस तरह से हम गिलास में अब दूध को निकालेंगे। गरम गरम पीना चाहिए। धन्यवाद।